किसेंग बाइव नमसकार मैं इसके त्यागी बेग्ज्ञाने केंत घरकुन नहीं पदस्तु किसान बाईयों मैं आपको पपीता की खेती वारे में बताऊँगा कि किस तरह से आप पपीता की खेती करें ताकि आपको अच्छा उत्पादन मिले और आपको आधिक लाव हूं कॲिए इसे खेट का छायन करें जिसमें पानी नहीं बरता हो और अच्utanी ह태 के अच्छी ज्छर्व समित्रस बढक 15-10 पेसा में करने के पहले एक जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से कर लें इसके बाद रोटा बेटर चला कर खेत को समतल कर लें यदि आप पपीता फर्वरी किसान भाईयो पपीता भारत में तीन मोसम में लगा जाता है पहला फर्वरी मार्च दूसरा जुलाई अगस्त वो तीसरा सित सबसे अधिक उत्पद्द मिलता है फर्वरी मार्च में आप पपीता लगाने के लिए आप जैसे मैं ने बताया एक जुताई मिट्टी प्लटने हल से करने के बाद रोटा बेटर से खेत को संफल कर लें और पपीता दो बाई दो मेटर की दूरी पर लगाए लाइन से लाइन के पूर्व दो भाई दो फिट का घड़ा खोद लें दो फिट लंबा दो फिट चोरा और दो फिट घेरा गड़ा इस दो बाई दो फिट के घड़े में लगबग 20 किलोग्राम पकी गोबर की खाद 25 ग्राम टायकोडर्माबिल्टी और 500 ग्राम नीम की खली और दो गड़े मिलाकर गड़े को पूरी तरह से बहएं गड़ा भरने के बाद उसमें डिप लाइन बिचा दें पपीता की खेती में डिप सिसे का उप्यव्यक जरूर करें डिप लाइन लगाने के बाद उन गड्डों में जो हमने 2-2 मिटर की दूरी पर खो देते आप उसमें प बहुत अच्छी किसमें हाइविड में अरका सूरिया साथ में एक ताइवाइन किसमें रेट लेड़ी 786 वह भी किसान वाई हो बहुत अच्छे उत्पान दे रही है आप उसका भी रोपड कर सकते हैं इस तरह से रोपाई करने के बाद नेमित रूप से आप सिचाई कर लें पपीता के पोधे को बर्स बर में एक पपीते के पोधे को धाई सुग्राम नत्रिजन धाई सुग्राम फासपुरस और पोटास की आवस्तकता होती है किसान माई हो पपीता में खादेवां उर्बरों को को उप्योग मिर्दा परिक्षन के अनुसर करने चाहिए पोधर पोधे को बर्स बर में घाई सुग्राम नत्रिजन धाई सुग्राम फासपुरस और पोटास की आवस्तकता होती है इसको किसान माई हो लगबग छे भागों में बाट कर छे बराबर भागों में बाट कर पोधरों पन के दो महां बास से खाथ और एवम उर्बरों को का उप होगी जिससे हमें आर्थिगानी होती है इसलिए पोधरोपन के दो महां बास से उर्बरों को उप्योग करना है जिसे मैंने बताया एक पोधे को डाइस्यग्राम नत्रिजन डाइस्यग्राम फासपुरस और पोटास की आवसकता होती है इसको छे बराबर भागों में बाट सब्सक्राइब के समय देदें और पानी में गुलंसे लुर्बरक जैसे यूरिया है अमोनियम सल्फेट है सफेद रंकर मुरड़ा पोटास है केल्सियम नाइट्रेट है इनको दो किलोग्राम प्रती एकाड एक दिन छोड़कर आप देवें सेकंडरी नूट्रेंट्स में में मे intentar सल्फेट मेंगनेसियम केलसीयम और वह वर के लिए मिने समसे लिए वो कैलसीयम नाइट्रेट गणः व्यूग दो किलोग्राम पिरती एक कर महां में एक बार करें सुक्ष पोज़कर करें तो बोरान मुख्य पपीता के लिए तो बोरान डिप के दौरा 500 ग्राम प्रती एकड़ महां में एक बार आप डिप के दौरा देवे माइक नूट्रेंट्स का आप पत्यों पिस्प्रे कर सकते हैं इसका फूल आने के पेले इसके बाद 15-15 दिन के अंतराल पे 2-3 बार मा डी रवटाई इसनाовि करते रहें साथ मिलतुक् superfici करते रहें वरशky c August के पेले पोडे के 4 और मिट्टि ज़रूर चड़ा है क्योंकि पानी सब्सुर्त करद हैं बरसात करी पानी पोडे के तनि पीठी दोटी में फीठी तक बॉड़ पेश्टेसं पमेन सब्रेमि पज़त भी आपता हो तो ड्रिब के दोरह सिचाही करते रहें वाद बात बात डुब से आप शिचाही करें अब इस किसान भाई भाई व कीट रोगों की बाद तो इस में जो मुक्रों एक आतां तना गलन इसमें जबीन के पास से तना गलने लग जाता है और मदू मक्की छत्ते के समान तने के चारोवर रश्णा बन जाती है किसान भाईयो इस रोक के निये इंतर्ड के लिए जिसे मैंने बताया बरसाथ के पहले बोडो पेस्ट की पुताई करें बाद में कापर आक्सी केलोराइट धाई ग्राम प स्पाइड बाइरस यह बीमारी है लीप कल जो रोग है वो सफेद मक्के के दोरा फिलाए जाता है रोक ग्रेस्ट पोदे से स्वस्थ पोदे में और रिंग स्पाइड वारस एफिट के दोरा फिला जाता है तो इन रच्चूसक कीटों की नियंतर के लिए इमीटा कलोपिट सत्रह दसलों आठ प्रतिसत एसल पांच एमेल प्रति पंदा लीटर पानी में घोल कर 15 जिन में एक बाश चिरकाओ करें इसके लावे एक और कीट नहीं सके किसन भाई यू थायो में थाज़ाम 25 प्रतिसट डवलू जी इसकी पांच ग्राम मात्रा प्रति पंदा लीटर या 40 ग्राम मात्रा प्रति एकड़ 200 लीटर पानियम घोल का चिरकाओ करेंगे तो आपको जो रच्चूसने वाले कीट हैं उनसे देंतर की दबा मिलेगी यह रच्चूसे कीटों के लिए किसान भाई यू मीटा किलोफिट 17.08 प्रतिसत एसल इसकी 60 अमेल मात्रा प्रति प्रति एकड़ 200 लीटर पानियम घोल का चिरकाओ करें इसकी 40 ग्राम मात्रा प्रति एकड़ 200 लीटर पानियमे गोल का चिरकाओ करेंगे तो यह जो एफिट है कि इसके लिए इसके लिए 200 एमेल प्रिति एकड़ दो सुट्र पानीम घुल का चिटा करेंगे तो मकड़ी की समस्या हल होगी इस तरह से किसान भाई हो आप एक एकड़ कीट रोग प्रबंधन अपनाएंगे एक पोशक्त प्रबंधन अपनाएंगे तो एक एकड़ से लभग चार सो कुंटल पापीता निकलता है रोपाई के आठ माहिने बाद इसकी तुडाएं शुरू हो जाती है और फिर लगातार 6 से 8 माहिने तक इसकी तुडाएं जारी रहती है यह कासर् से किसान भाई छार सो पापीता निकलता है और यादी बजार में ऊस्त नीए आठ रुपे किलो बिखता है तो लगभग 3,20,000 रुपे का पपीता एक एकड़ से निकलता है जिसमें लगभग 1,00,000 रुपे पिरती एकड़ लागाता थी है इस तरह से हमें किसान भाईए 2,20,000 रुपे पिरती एकड़ पपीता से सुद्धु मुनापा होता है बहुत